नमस्कार, दैनिक जाग्रति यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम किसान भाइयों को जानकारी देंगे कि अरहर की उन्नत खेती कैसे करें, जिससे कि उनको उत्तम पैदावार प्राप्त हो। हम बात उन किस्मों की भी करेंगे जो उन्नत हैं, अधिक पैदावार देने वाली। देखभाल कैसे करें आप अपनी अरहर की खेती की और आपको उससे कितनी पैदावार मिल सकती है, इन सब के बारे में हम विस्तार से जानेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी से अनुरोध करना चाहता हूं, यदि आपने हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बाद में दिखाई देने वाले घंटे के आइकॉन को दबाना मत भूलिए। इससे आपको समय समय पर कृषि से जुड़े महत्वपूर्ण वीडियो उपलब्ध होते रहेंगे, जिसमें आप अपनी समस्याओं का समाधान खोज सकते हैं और कृषि से जुड़ी नई नई तकनीकियों की जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए बात करते हैं अरहर की उन्नत खेती की। किसान भाइयों, हम अरहर की खेती की पूरी प्रक्रिया को जानेंगे तो वीडियो थोड़ा सा लंबा रहेगा। आशा है आप पूरा वीडियो सुनेंगे, जिससे कि आपकी जानकारी में बढ़ोतरी होगी और आप अच्छे से अपनी अरहर की खेती कर पाएंगे और अच्छा उत्पादन भी प्राप्त कर पाएंगे, क्योंकि यह एक उन्नत तकनीक है। अरहर खरीफ की मुख्य फसल है। यह कम सिंचाई और बरानी क्षेत्रों के लिए उत्तम मानी जाती है। अरहर को मिश्रित फसल के रूप में भी अन्य किसी फसल के साथ उगाकर अतिरिक्त लाभ लिया जा सकता है। दलहनी फसल होने के कारण यह मिट्टी की उर्वरा शक्ति भी बढ़ाती है। इसमें कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम, लोहा और खनिज पदार्थ पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं। अरहर की दीर्घकालीन किस्में मिट्टी में 200 किलोग्राम तक वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कर मिट्टी उर्वरकता और उत्पादकता में वृद्धि करती हैं। इस वीडियो के माध्यम से आप उन सब के बारे में जानेंगे और यदि आप अरहर की जैविक खेती करना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पे आके यहाँ से क्लिक करके उसके बारे में आप पढ़ सकते हैं या फिर हमारा वीडियो भी आप सुन सकते हैं। सबसे पहले किसान भाइयों, अरहर की खेती के लिए जलवायु किस प्रकार की होनी चाहिए। अरहर आर्द्र और शुष्क दोनों प्रकार के गर्म क्षेत्रों में भली भांति उगाई जा सकती है, लेकिन शुष्क भागों में इससे सिंचाई की आवश्यकता होती है। फसल की प्रारंभिक अवस्था में पौधे की अच्छी वृद्धि के लिए नम जलवायु की आवश्यकता होती है। इससे पिचहत्तर से सौ सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में सफलतापूर्वक उगाया जा सकता है। उसके बाद है किसान भाइयों, उपयुक्त भूमि कौन सी है अरहर की खेती के लिए। भूमि का चयन करते समय ध्यान रखना चाहिए कि खेत ऊंचा और समतल हो एवं उसमें जल निकास का अच्छा प्रबंधन हो। अरहर को अधिकांश प्रकार की मिट्टी में उगाया जा सकता है। उत्तर भारत में अरहर को मटियार दोमट मिट्टी से लेकर रेतीली दोमट मिट्टी में उगाया जा सकता है। अरहर की फसल के लिए बलुई दोमट या दोमट मिट्टी जिसका पीएच मान 6.5 से 7.5 के बीच हो तथा भूमि का जल तल गहराई पर हो, सर्वोत्तम रहती है।
उसके बाद है किसान भाइयों फसल चक्कर। अरहर की शीघ्र पकने वाली किस्में जो कि 130 से 160 दिन में पक जाती हैं, उनके विकास होने से अरहर के बाद रबी की फसल की बुआई संभव हुई है। इन किस्मों की बुआई जून के प्रथम पखवाड़े में की जा सकती है और दिसंबर के प्रथम सप्ताह तक फसल की कटाई कर ली जाती है। अरहर के साथ बहुत से फसल चक्र अपनाए जाते हैं, जैसे अरहर प्लस बाजरा, जवार, मक्का, तिल, सोयाबीन, उड़द, मूंग। उसके बाद अरहर गेहूं, अरहर गेहूं मूंग, अरहर गन्ना, मूंग ग्रीष्मकालीन, अरहर गेहूं, अरहर यानी अगेती, आलू, उड़द और अरहर उड़द, मसूर, तारा मीरा बरानी क्षेत्रों के लिए सबसे उपयुक्त फसल चक्र है। अब बात आती है अरहर की उन्नत किस्में। किसान भाइयों, एक सबसे खतरनाक रोग लगता है अरहर की फसल में बांझपन रोग, उसकी प्रतिरोधी किस्में इस प्रकार हैं: बी आर जी दो, टी जे टी पाँच सौ एक, बी डी एन सात सौ ग्यारह, बी डी एन सात सौ आठ, एन डी ए दो, बी एस एम आर आठ सौ तिरपन, पूसा नौ सौ बानवे और बी एस एम आर सात सौ छत्तीस मुख्य बांझपन प्रतिरोधी किस्में हैं। उसके बाद है किसान भाइयों शीघ्र पकने वाली किस्में इस प्रकार हैं: पूसा आठ सौ पचपन, पूसा तैंतीस, पूसा अगेती, पी ए यू आठ सौ इक्यासी, ए एल पंद्रह जीरो सात, पंत, अरहर दो सौ इक्यानवे, जागृति जिसको I P I C P L एक सौ इक्यावन के नाम से जानते हैं और आई सी पी एल चौरासी जीरो इकतीस जिसको दुर्गा के नाम से जानते हैं, ये अगेती किस्में हैं। उसके बाद है किसान भाइयों मध्यम समय में पकने वाली टाइप इक्कीस, जवार अरहर चार और आई सी पी एल सतासी एक सौ उन्नीस जिसको आशा के नाम से जानते हैं। देर से पकने वाली किस्में हैं बार, एम एल तेरह, पूसा नौ और शरद जिसको डी ए ग्यारह आदि के नाम से जानते हैं। उसके बाद है किसान भाइयों कुछ हाइब्रिड किस्में हैं, वो इस प्रकार हैं: पी पी एच चार, आई सी पी एच आठ, जी टी एच वन और आई सी पी एच छब्बीस इकहत्तर और आई सी पी एच सत्ताईस चालीस, ये प्रमुख हाइब्रिड किस्में हैं। उसके बाद है किसान भाइयों उकटा प्रतिरोधी किस्में हैं अरहर की, बी एल अरहर एक, बी डी एन दो, बी डी एन सात सौ आठ, विपुला जे के एम एक सौ नवासी, जी टी एक सौ एक, पूसा नौ सौ इक्यानवे, आजाद जिसको के इक्यानवे पच्चीस के नाम से जानते हैं, बी एस एम आर सात सौ छत्तीस और एम ए छः आदि प्रमुख उकठारोधी किस्में हैं। और यदि आप किस्मों की अधिक जानकारी चाहते हैं विस्तार से क्षेत्र वाइज और उसकी विशेषताएं और पैदावार जानना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके उसके बारे में आप पढ़ सकते हैं या हमारा वीडियो भी आप सुन सकते हैं।
उसके बाद है किसान भाइयों, खेत की तैयारी। मिट्टी पर टल से एक गहरी जुताई के बाद दो से तीन जुताई देसी हल या हर्रो या कल्टीवेटर से करना उचित रहता है। खेत में जल निकास की पर्याप्त व्यवस्था होनी चाहिए, जो कि बहुत ही आवश्यक है। अरहर की खेती के लिए बुआई का समय और विधि। शीघ्र पकने वाली किस्मों की बुआई जून के प्रथम पखवाड़े में पलेवा करके करनी चाहिए और मध्यम तथा देर से पकने वाली किस्मों की बुआई जून से जुलाई के प्रथम पखवाड़े में उचित रहती है। उसके बाद है किसान भाइयों, खाद और उर्वरक। मिट्टी परीक्षण के आधार पर समस्त उर्वरक अंतिम जुताई के समय हल के पीछे कुड्डू में बीज की सतह से पाँच सेंटीमीटर गहराई तथा तीन से पाँच सेंटीमीटर साइड में देना सर्वोत्तम रहता है। बुआई के समय 20 से 25 किलोग्राम नाइट्रोजन, 40 से 50 किलोग्राम फास्फोरस और 20 से 25 किलोग्राम पोटास प्रति हेक्टेयर कतारों में बीज के नीचे दिया जाना चाहिए। उसके बाद है किसान भाइयों, सूक्ष्म पोषक तत्व जो कि दलहनी फसलों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबसे पहले है गंधक। काली और दोमट मिट्टी में 20 किलोग्राम गंधक यानी एक सौ चौवन किलोग्राम जिप्सम या फिर 22 किलोग्राम वेंटोनाइट सल्फर दें आप प्रति हेक्टेयर की दर से बुआई के पर, बुआई के समय प्रत्येक फसल के लिए देना पर्याप्त होता है। कमी होने पर लाल बलुई मिट्टी के लिए 40 किलोग्राम गंधक यानी 300 किलोग्राम जिप्सम या 44 किलोग्राम वेंटोनाइट सल्फर प्रति हेक्टेयर से आप उपयोग करें। जिंक बलुई मिट्टी में उगाई जाने वाली अरहर की फसल में तीन से पाँच किलोग्राम जिंक प्रति हेक्टेयर की दर से आधार उर्वरक के रूप में प्रयोग करें। खेत में प्रत्येक तीन वर्ष में एक बार जिंक सल्फेट को आखिरी जुताई पूर्व बुरका देने से पैदावार में अच्छी बढ़ोतरी देखी गई है। लोहा हल्के संरचना वाली मिट्टी में अरहर की फसल में बुआई के 60, 90 और 120 दिन बाद 0.5 फेरस सल्फेट के घोल का पर्णीय छिड़काव आपको करना चाहिए। उसके बाद है किसान भाइयों, बीज शोधन। मिट्टी जनित रोगों से बचाव के लिए बीज को दो ग्राम थाई, थाइम, एक ग्राम कार्बोनडिज्म प्रति किलोग्राम या फिर तीन ग्राम थाइम प्रति किलोग्राम की दर से शोधित करके बुआई करें या कार, कार्बेक्सिन दो ग्राम प्लस पाँच ग्राम ट्राइकोडर्मा प्रति किलोग्राम बीज के हिसाब से उपचारित करें। बीज शोधन बीजोपचार से दो से तीन दिन पहले आप करें। उसके बाद है किसान भाइयों, जैविक बीजोपचार। 10 किलोग्राम अरहर के बीज के लिए राइजोबियम कल्चर का एक पैकेट 100 ग्राम पर्याप्त होता है। इसके लिए 50 ग्राम गुड़ या चीनी को एक बटा दो लीटर पानी में घोल कर उबाल लें। घोल के ठंडा होने पर उससे राइजोबियम कल्चर मिला दें। इस कल्चर में 10 किलोग्राम बीज डालकर अच्छे प्रकार मिला लें ताकि प्रत्येक बीज पर कल्चर का लेप चिपक जाए। उपचारित बीज को छाया में सुखाकर दूसरे दिन बोया जा सकता है। उपचारित बीज को कभी भी धूप में न सुखाएं, अन्यथा उसके जीवाणु खत्म हो जाएंगे।
अब बात आती है किसान भाइयों बुआई की विधि। शीघ्र पकने वाली किस्में हेतु पंक्ति से पंक्ति की दूरी 45 से 60 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 10 से 15 सेंटीमीटर रखें आप। मध्यम एवं देर से पकने वाली किस्मों के लिए पंक्ति से पंक्ति की दूरी 60 से पिचहत्तर सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 15 से 20 सेंटीमीटर उचित रहती है। अब बात आती है किसान भाइयों बीज की मात्रा। जल्दी पकने वाली किस्मों का 20 से 25 किलोग्राम और मध्यम समय में पकने वाली किस्मों का 15 से 20 किलोग्राम बीज प्रति हेक्टेयर बोना उचित है। अंत फसलीकरण अंतर्वर्तीय फसल पद्धति में मुख्य फसल की पूर्ण पैदावार और आंतरिक अंतर्वर्ती फसल की अतिरिक्त पैदावार प्राप्त होती है। मुख्य फसल में कीटों का प्रकोप होने पर या किसी भी समय मौसम की प्रतिकूलता न होने पर किसी न किसी फसल से सुनिश्चित लाभ होगा। साथ ही साथ अंतर्वर्ती फसल पद्धति में कीटों और रोगों का प्रकोप नियंत्रण में रहता है। उसके बाद है किसान भाइयों सिंचाई और जल निकासी। बुआई के 30 दिन बाद पुष्प पुष्प अवस्था में बुआई से 70 दिन बाद फली बनते समय तथा बुआई के 110 दिन बाद फसल में आवश्यकता अनुसार सिंचाई करनी चाहिए। अधिक अर, उत्पादन के लिए खेत में उचित जल निकास होना प्रथम शर्त है, इसलिए निचले और अधो जल निकासी की समस्या वाले क्षेत्रों में मेढ़ों पर बुआई करना उचित रहता है। मेढ़ों पर बुआई करने से अधिक जल भराव की स्थिति में भी अरहर की जड़ों के लिए पर्याप्त वायु संचार होता रहता है। उसके बाद है किसान भाइयों खरपतवार रोकथाम। खरपतवार रोकथाम के लिए पेंडीमेथिलिन जीरो पॉइंट पिचहत्तर से एक किलोग्राम सक्रिय तत्व प्रति हेक्टेयर बुआई के बाद और अंकुरण से पहले प्रयोग करने से खरपतवार नियंत्रण होता है। खरपतवार प्रयोग के बाद एक निराई लगभग 30 से 40 दिन की अवस्था पर करना लाभदायक होता है, किंतु यदि पिछले वर्षों में खेत में खरपतवार की गंभीर समस्या रही हो तो अंतिम जुताई के समय खेत में फ्लूक्लोरिन 50 प्रतिशत की एक किलोग्राम सक्रिय मात्रा को 800 से 1000 लीटर पानी में घोल बनाकर या फिर एलोक्लोर 50 प्रतिशत ईसी की दो से ढाई किलोग्राम सक्रिय तत्व मात्रा को बीज अंकुरण से पूर्व छिड़कने से खरपतवारों पर प्रभावी नियंत्रण पाया जा सकता है। किसान भाइयों हम कीट और रोग रोकथाम की बात अगले वीडियो में करेंगे, क्योंकि इसमें यदि हम इनकी बात करेंगे तो वीडियो बहुत लंबा चला जाएगा, जिससे इसकी क्वालिटी भी खराब होती है। तो हम कीट व रोग रोकथाम के लिए अगला वीडियो जल्द ही बनाएँगे। अब बात आती है किसान भाइयों इस उपरोक्त विधि से आपको कितनी पैदावार प्राप्त हो सकती है और कटाई और गहाई कैसे करें। जब पौधों की पत्तियाँ पीली लगने लगें और फलियाँ सूखने पर भूरे रंग की हो जाएँ, तब फसल को काट लेना चाहिए। खेत में आठ से दस दिन धूप में सुखाकर ट्रैक्टर या बेलों या फिर फलियों के दानों को अलग कर लेना चाहिए। किसी भी यंत्र द्वारा इसे उपरोक्त विधि से उन्नत उत्पादन तकनीकी अपनाकर अरहर की खेती करने से 15 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर असिंचित अवस्था में और 25 से 40 क्विंटल प्रति हेक्टेयर पैदावार सिंचित अवस्था में प्राप्त कर सकते हैं किसान भाई। उसके साथ 50 से 60 क्विंटल फसल अवशेष भी आपको प्राप्त होगा, यानी भूसा प्राप्त होगा। अब बात आती है किसान भाइयों भंडारण की। भंडारण हेतु नमी का प्रतिशत 8 से 12 प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए दाने का, अन्यथा वो खराब होने की समस्या हो सकती है। तो आप इस नमी का स्तर बनाए रखिए। तो ये तो थी किसान भाइयों अरहर की उन्नत खेती की जानकारी। आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो हमारा वीडियो अधिक से अधिक लाइक और शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक किसान भाई इस जानकारी से अवगत हों। और यदि आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बाद में दिखाई देने वाले घंटे के आइकॉन को दबाना मत भूलिए। इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में हम अरहर की कीट व रोग रोकथाम की जानकारी के साथ उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।